फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Angreji Academy में। दोस्तों, हमने काफ़ी सारी बातें की कि जो Parts of Speech हैं उसके अंदर क्या-क्या उसके इंग्रेडिएंट्स होते हैं। अब हम आज बात करेंगे हमारा कि sentence, phrase और clause। Sentence, phrase और clause। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि हमारे बहुत ही अच्छे अच्छे videos आपको मिलेंगे, उसके लिए आपको बने रहना है हमारे साथ में और पूरा video देखना है, क्योंकि हमारे, हम आपके लिए लेके आएंगे बहुत ही अच्छी अच्छी क्वालिटी के, बहुत ही अच्छी अच्छी जो हमारे स्टडी मटेरियल जो हैं, जो आपके कंपटीशन एग्जाम में जो आएंगे ना, वो चीज़ें हम आपके लिए लेके आएंगे। इसलिए बने रहिए हमारे साथ में और देखते रहिए। किसी कवि ने कहा है कि विकल्प मिलेंगे बहुत मार्ग भटकाने के लिए, विकल्प <clears throat> मिलेंगे बहुत मार्ग भटकाने के लिए, संकल्प एक ही रखना मंजिल पर जाने के लिए। आपको संकल्प बनाए रखना है कि मैं इस video को पूरा देखूं और मैं इस, अ, जो video है उसके साथ ही मैं स्टडी में अच्छी मेहनत करूं। तो दोस्तों देखिए, हमारा जो आज फॉर बिगिनर्स, हमारी जो आज बातें होंगी वो ये होंगी कि फंडामेंटल ऑफ English, English के जो फंडामेंटल है, यानी कि, अ, जो चीज़ें छोटी-छोटी चीज़ें हैं ना, उनके बारे में एक बार हम जानेंगे। हम जो पहले हम बात कर चुके हैं कि sentence क्या होता है। एक group of word is called sentence, right? एक group of word is called sentence. Word means एक ग्रुप ऑफ, अ, जो, अ, होता है लेटर्स का, उसको, उसके ग्रुप को हम बोलेंगे वर्ड बोलेंगे। यानी कि किसी भी मीनिंगफुल जो, अ, एक ग्रुप ऑफ लेटर होता है उसको हम बोलेंगे वर्ड। और वर्ड जो होता है ना, वो मिलकर क्या बनाएगा भाई, sentence बनाएगा। एक मीनिंगफुल sentence होता है वही sentence कहलाता है। जैसे मैं ये कहूं, इसमें क्या हो गया कि it is a group of word. Sentence जो होता है वो एक ग्रुप ऑफ वर्ड होता है। phrase जो होती है it is a group of word, ये भी एक ग्रुप ऑफ वर्ड होता है। Clause होती है it is a group of word. तीनों में कोई डिफरेंस नहीं है भैया, तीनों सेम है। यानी कि clause भी वही होती है, एक ग्रुप ऑफ वर्ड होता है, phrase भी वही होती है, एक ग्रुप ऑफ वर्ड होता है, sentence भी वही होता है, एक ग्रुप ऑफ वर्ड होता है। <coughs> अब इसमें देखिए जो हमारा sentence बनता है वो सब्जेक्ट से और वर्ब से बनता है। देखिए मैंने एक जिक्र किया था फाइनाइट और नॉन फाइनाइट। मैंने एक जिक्र किया था कि फाइनाइट वर्ब क्या होती है और नॉन फाइनाइट वर्ब क्या होती है। हमारे जो पहले वाले जो videos हैं उनमें हमने देखा था। तो ध्यान रखना दोस्तों, सब्जेक्ट के साथ में जो फाइनाइट वर्ब होती है वही एक क्या कहलाता है, sentence कहलाता है। सब्जेक्ट के साथ में क्या होना जरूरी है, सब्जेक्ट वर्ब कॉम्बिनेशन होना जरूरी है, राइट। सब्जेक्ट वर्ब को, का कॉम्बिनेशन होना जरूरी है। अगर उस सब्जेक्ट, ए, उस sentence के अंदर सब्जेक्ट नहीं होगा, वर्ब नहीं होगी, तो वह sentence नहीं कहलाएगा। उसके बाद में क्या आता है, <clears throat> It gives complete sense. Sentence होगा ना, वह आपको कंप्लीट सेंस देगा, राइट। अब हमारी बात आती है, sentence समझ में आ गया। sentence क्या होता है? एक ग्रुप ऑफ वर्ड होता है, ठीक है, उसमें सब्जेक्ट का वर्ब, यानी कि वर्ब कौन सी, finite verb that changes according to subject, changes according to number, changes according to किसके, उसके बाद में हमारा जो टेंस है ना उसी के अकॉर्डिंग ये चेंजेस होती हैं, उन्हीं को अपन क्या बोलेंगे, फाइनाइट वर्ब बोलेंगे। और उस फाइनाइट वर्ब से मिलकर सब्जेक्ट के साथ में वो फाइनाइट वर्ब जो मिलकर बनाती है उसमें क्या होगा गाइस, हम बात करेंगे किसकी, phrase और clause की। बहुत ही जरूरी है हमें यह समझना कि phrase क्या होता है और clause क्या होती है। हमारे सामने बहुत बड़ा एक कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन पुटअप होता है। तो देखिए, phrase होती है, phrase एक ग्रुप ऑफ वर्ड होता है। phrase होगी वह एक ग्रुप ऑफ वर्ड होगा, उसके अंदर क्या क्या होगा, नो सब्जेक्ट वर्ब कॉम्बिनेशन। उसके अंदर सब्जेक्ट यानी कि सब्जेक्ट का होना जरूरी नहीं होता है, उसके अंदर वर्ब का कॉम्बिनेशन होना जरूरी नहीं होता है। phrase के अंदर कोई भी फाइनाइट वर्ब नहीं होगी, ये ध्यान में रखना। नॉन फाइनाइट वर्ब से मिलकर बन सकता है, नॉन फाइनाइट वर्ब से मिलकर बन सकता है। जैसे देखिए मैं अभी आपको दिखाता हूं कि न, उसमें एक phrase का मतलब क्या हो गया, जैसे कि छोटा सा हो गया, how to, how to solve this problem, how to solve this problem. ये क्या हुआ भाई, ग्रुप ऑफ वर्ड है, ठीक है, इसमें ना तो सब्जेक्ट है कहीं और ना क्या है, फाइनाइट वर्ब है। मैंने भी बोला कि फाइनाइट वर्ब से मिलकर क्या बनेगा, clause बन सकती है, <clears throat> clause बनेगी भी और phrase नहीं बनेगी। phrase क्या हुआ, एक, it is a group of words, no subject verb combination, उसके अंदर सब्जेक्ट और वर्ब का कॉम्बिनेशन नहीं होगा। It doesn't give complete sense. Phrase क्या होगी, कोई भी कंप्लीट सेंस नहीं देगी। कुछ भी हो, देख लीजिए, जैसे मैंने कहा कि how to solve this problem, जैसे कि मैंने, अ, अभी बोला है कि इसके, इसका जो है सब्जेक्ट है, वर्ब है, उसका कॉम्बिनेशन नहीं होगा। उसके बाद में हमारी बात आती है clause की। काफी सारी चीजें हम देखेंगे, इसके बारे में जिक्र करेंगे। एक बार थोड़ा पहले clause को समझ लेते हैं। clause जो होती है ना, it is a group of word, कोई सिमिलरिटी नहीं है, जैसा sentence था, जैसा phrase थी, वैसा ही क्या है, clause है। सब्जेक्ट वर्ब कॉम्बिनेशन क्या हुआ भाई, सब्जेक्ट के साथ में वर्ब मिलकर एक कॉम्बिनेशन बनाएगी, वह क्या कहलाएगी, clause कहलाएगी, जिसके अंदर फाइनाइट वर्ब होता है। जिसके अंदर जो फाइनाइट वर्ब होगी वह क्या कहलाएगी, clause कहलाएगी। It can give complete sense.
वह क्या दे सकती है? कंप्लीट सेंस भी दे सकती है। It cannot give complete sense, और वह कंप्लीट सेंस नहीं भी दे सकती है। ध्यान में आया भाई, हमने क्या चीज सीखी? दो चीज सीखी। sentence आपको पता चल गया। उसके बाद में हमारा जो कई बार जो डिफरेंस कैसे करें, phrase क्या होती है, clause क्या होती है, उसमें दोनों में डिफरेंस क्रिएट करने के लिए हमारी जो मेन बात है वो क्या है कि clause के अंदर सब्जेक्ट वर्ब का कॉम्बिनेशन होगा। <clears throat> वर्ब कौन सी होगी? वर्ब होगी फाइनाइट वर्ब, जो हमने पहले videos में पढ़ी है। ओके, उसके बाद में <clears throat> वह एक कंप्लीट सेंस भी दे सकता है और वह कंप्लीट सेंस नहीं भी दे सकता है। दूसरी बात हमारी क्या आ गई भाई, phrase की। phrase क्या होता है? एक ग्रुप ऑफ वर्ड होता है, बट उसमें सब्जेक्ट वर्ब का कोई कॉम्बिनेशन नहीं होता है। दूसरी चीज, वह कंप्लीट सेंस नहीं देगा। जैसे मैं कहूं कि how to solve this problem, how to solve this problem, ये ग्रुप ऑफ वर्ड है, ग्रुप ऑफ वर्ड है, but it cannot give complete sense. किस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करना है, किसका क्या करना है, ये किसी भी चीज को इंडिकेट नहीं करती है। हमारी बात चल रही थी clause की। clause क्या है? दो प्रकार की होगी, एक होगा डिपेंडेंट clause और दूसरा इंडिपेंडेंट clause, दूसरा होगा डिपेंडेंट clause. इंडिपेंडेंट जो clause होती है वह क्या हो गया भाई? मेन clause हो गया। और डिपेंडेंट क्या होती है? सबऑर्डिनेट clause. हम उनको क्या बोल सकते हैं? मेन clause किसको बोलेंगे? जैसे कि मैं sentence लिखता हूं कि if he comes here I will give him books. Okay, if he comes here, ये वाली क्या होगी? डिपेंड हो गई ये इसके ऊपर। ये वाली clause क्या हो गई? इस पे डिपेंड हो गई। और ये क्या होगी? इंडिपेंडेंट हो गई, अपने आप में स्वतंत्र clause. इसको हम मेन clause भी बोल सकते हैं, जो किसी भी चीज के ऊपर, अ, जो अपनी जो डिपेंडेंट होती है, जो किसी भी, अ, अपने आप में स्वतंत्र होती है, इंडिपेंडेंट होती है, उसको अपन क्या बोलेंगे? मेन clause. मतलब इसमें कंप्लीटली अर्थ निकलता है इसका, कंप्लीट सेंस निकल रहा है इसका। कैसे? I will give him books, मैं उसको बुक्स दूँगा, that is complete sentence. Okay, but ये क्या हो गया? ये वाली clause क्या हो गई? डिपेंड हो गई। कैसे हुई? इफ ही कम्स हियर, यदि वह यहाँ आता तो, इसका मतलब कुछ न कुछ आगे कहना चाह रहा है, कहना चाह रहा है तो वह क्या होगी भाई? डिपेंडेंट clause होगी। इसको सब ऑर्डिनेट clause भी बोल सकते हैं, यानी कि जुड़ेगी ये <clears throat> दूसरे sentence अपने आगे जुड़ेगी, यानी कि वह दूसरी कुछ न कुछ sentence ऐसा लेना चाह रही है, कुछ न कुछ वह कहना चाह रही है, इसलिए उसका कंप्लीट सेंस नहीं है। जो मेन होगी clause उसका कंप्लीट सेंस होगा। ध्यान रखना, अभी मैंने बोला कि clause जो है वो एक नॉर्मली अपन क्या बोलेंगे, इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट, इनको बोल सकते हैं। कभी भी आपके एग्जाम में ये वाली चीज नहीं पूछी जाएगी। ओके, अब हम क्या पूछी जाएगी, कैसे पूछी जाएगी, उसको हम जिक्र करते हैं।
ओके डियर स्टूडेंट्स, अब हम देखो थोड़ा सा ये पहचानेंगे एक बार कि, अ, phrase और clause में क्या डिफरेंस है। हम phrase कैसे जाने और clause को कैसे जाने। आफ्टर दैट हम देखेंगे कि कैसे एग्जाम में पूछा जाता है, बट बिफोर इट हम ये देखेंगे कि clause क्या है और phrase क्या है। तो हमने जैसे ही बात की थी पहले कि clause होता है उसमें सब्जेक्ट वर्ब का कॉम्बिनेशन जरूरी है, वह कंप्लीट सेंस दे सकता है, कंप्लीट सेंस नहीं भी दे सकता। phrase होता है वह एक ग्रुप ऑफ वर्ड होता है, but there is no combination of subject and verb, right. उसके बाद में ये जो है वो ना तो कंप्लीट सेंस देगा। अब क्या देता है, क्या बनता है, कैसे होता है, देखिए मैंने इस दो चार sentence लिखे हैं। मैंने, मैंने कहा कि he met a girl with blue eyes. मान लीजिए <coughs> या <coughs> यहाँ क्या हो गया भाई, a girl with blue eyes, ये वाला जो है विद ब्लू आईज, ये क्या हो गया इसके अंदर, phrase हो गई। ये क्या हो गया इसके अंदर, phrase हो गई। क्या बोला इसने, I met a girl with blue eyes, तो विद ब्लू आईज क्या हो गया, phrase हो गया। इसी को हम अगर clause बनाए तो he met a girl whose eyes were blue, यानी कि ये क्या बना रहा है, कॉम्प्लेक्स sentence बना रहा है, और इसके अंदर ये वाली क्या होगी, clause हो गई। ही मेट ए गर्ल, यहां ये क्या हो गया, इंडिपेंडेंट clause हो गया, और ये वाली क्या होगी, डिपेंडेंट clause हो गई। अब यहां पे आपको इतना ध्यान रखना है कि ये वाली clause है या phrase है, तो इसको पहचानने के लिए आपको क्या करना है, इसमें मैंने जैसे पहले बताया ना कि फाइनाइट वर्ब ये देखना है, इसके अंदर कहीं फाइनाइट वर्ब है, इसके अंदर कहाँ कहीं सब्जेक्ट है, there is no combination of subject and verb here, right, it means it is a phrase. आगे यहां मैंने बोला कि उसमें clause के अंदर क्या होना चाहिए, what should be need needed, क्या होगा, हुज आईज सब्जेक्ट हो गया, ये हुज आईज सब्जेक्ट हो गया, ये वाली क्या होगी, फाइनाइट वर्ब हो गई। It means this is a clause, a verb, a sentence which has subject and <clears throat> finite verb is called clause, is called clause. A sentence which doesn't have subject and verb is called phrase, right? तो यहां पे ये क्या हो गया अपना, अ, clause होगी। दूसरे वाले sentence में देखिए, the umbrella with a broken handle, with a broken handle, तो यहां पे देखिए विद ए ब्रोकन हैंडल, टूटी हुई हैंडल का, टूटा हुआ हैंडल जो है ना उसका umbrella, it means this is a clause. यहां clause, सॉरी phrase, clause क्या बन रही है इसके अंदर, द अम्ब्रेला इज माइन, Clause क्या होगी? <clears throat> द अम्ब्रेला इज माइन, यहां पर ये clause हो गई, बट इसके अंदर phrase क्या हुआ? With a broken handle. Clear है भाई? नेक्स्ट क्या आ गया? The umbrella which has a broken handle, which has a broken handle, this is a finite verb. It means it is a clause because it has subject and finite verb. तो यहां पे एक clause ये होगी, द umbrella is mine. यहां क्या हो गया? The umbrella is mine. But दोनों में डिफरेंस क्या है? ये phrase है और ये clause है, इसके अंदर ये वाली phrase है, इसको हम clause ऐसे बनाएंगे। क्लियर है? दोनों एक ही चीज है, बट दोनों में डिफरेंस क्या है कि phrase में क्या होता है, फाइनाइट वर्ब नहीं होती है, clause में क्या है, नॉन, इसमें फाइनाइट वर्ब होती है, सब्जेक्ट के साथ में कॉम्बिनेशन बनता है। अब हम देखेंगे कि इसके क्या-क्या टाइप्स होते हैं। यस डियर स्टूडेंट्स, हम बात कर रहे हैं किसकी? Clause की। Clause में जो मैंने पहले बोला, कंफ्यूज नहीं होना प्लीज। मैंने क्या बोला था कि, अ, जो इंडिपेंडेंट है, डिपेंडेंट है, वो एक नॉर्मली है। अपन जैसे कि अपन बात करने में है, अ, बोलते हैं ना कि भाई इसको डिपेंडेंट भी बोल सकती हैं, इंडिपेंडेंट भी बोल सकते हैं, जैसे कि sentence होता है ना, उसी तरह से वो sentence बनते हैं, उनको अपन डिपेंडेंट बोल सकते हैं, उनको इंडिपेंडेंट बोल सकते हैं। बट जो रियल जो होता है, उसका टाइप जो होता है clause के अंदर, वो क्या होता है? Noun clause, adjective clause, adverb clause. ध्यान रखना, यहां से आपकी मंजिल स्टार्ट होती है। कैसे? <coughs> Noun clause, adjective clause, adverb clause. अब मैं आपको शॉर्ट एंड स्वीट शब्दों में समझाऊंगा जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट प्रूव होगी। कैसे? मैं आपको ये कहूं कि नाउन जो है ना, नाउन, उससे व्हाट से क्वेश्चन कर लो आप। किससे करोगे? व्हाट से क्वेश्चन करो आप। जैसे मैं देखो, clause और phrase, phrase भी वही है, कौन सी? Noun clause, sorry noun phrase, adjective phrase और एडवर्ब phrase, तीनों वही हैं। वो नाउन है, ये एडजेक्टिव, सॉरी ये clause है और ये क्या है? Phrase है। अब देखो यहां मैं दो sentence लिखता हूं, यहां मैं दो sentence लिखता हूं। यस, हमारे सामने क्या है? Clause, phrase, अभी बोला noun clause, adjective clause, adverb clause. अब हमने यहां पे कुछ सेंटेंसेस लिखे हैं, किसके बारे में क्या जानने के लिए? नाउन clause को जानने के लिए। नाउन clause को जानने के लिए तो नाउन clause का मैंने अभी बोला है कि व्हाट से क्वेश्चन करो, व्हाट से क्वेश्चन। मैंने कहा कि आई एट, एक देखो सबसे पहले clause को पहचानने का एक ही तरीका है, उसके अंदर फाइनाइट वर्ब होनी जरूरी है।
एक फाइनाइट वर्ब होगी, एक clause, दो फाइनाइट वर्ब होंगी, दो clause, तीन फाइनाइट वर्ब होंगी, तीन clause, कितनी भी clause जुड़ सकती है उसके अंदर। क्लियर है? दूसरी चीज मैंने अभी क्या बताया कि इसके अंदर देखिए पहला sentence है, उसके अंदर फाइनाइट वर्ब कितनी है, one and two, one and two. ये क्या हो गया भाई, एक clause, दूसरी क्या हो गई, एक clause ये हो गई। इसका मतलब ये बोल रहा है कि आई ईट व्हाट, मैं खाता हूं क्या, उसका आंसर निकल के आएगा ये। इट मीन्स क्या हो गया, नाउन clause. नाउन clause किसका आंसर देगा, व्हाट का। किसका आंसर देगा, व्हाट का। इसलिए क्या हो गया, I eat what, whatever I can, जो मैं कुछ भी खा सकता हूं मैं खाता हूं। क्लियर है? दूसरी चीज, ही सा दैट, उसने देखा, उसने देखा व्हाट, क्या देखा, the cat is running after the rat. Run after का मतलब होता है पीछा करना, ये भी इंपॉर्टेंट है for your exam. Run after का मीन्स, रन आफ्टर मीन्स पीछा करना। तो यहाँ पे क्या हो गया, he saw that the cat is running after the cat. He saw what, क्या देखा उसने, उसने ये देखा कि वो जो है कैट है वो रैट का पीछा कर रही है। इसमें इट मीन्स क्या हो गया भाई, ये वाली <coughs> कौन सी clause होगी, नाउन clause होगी। उसके बारे में देखिए, फिर हम बात करेंगे किसकी, मान लीजिए phrase के बाद आती है, आपसे phrase पूछे तो वो भी क्या हो सकती है, नाउन phrase हो सकती है। कैसे, आई होप, क्या, I hope, you hope what, कि to get a prize, to get a selection. यहां मैं लिखूं to get a selection, clear हो गया भाई, to get selection in teachers exam, in NDA, in Air force, in defence, anyway, okay. तो यहां क्या हो गया, आई होप, व्हाट का आंसर मिल रहा है ना, इसका मतलब ये वाली क्या है, इसमें क्या नहीं है, फाइनाइट वर्ब नहीं है। फाइनाइट वर्ब नहीं है तो ये क्या हो गया, ग्रुप ऑफ वर्ड हुआ, और वह क्या बन गया, phrase बन गया। अब आता है <clears throat> इसी को देखो, I hope what that I shall get a prize. इसमें क्या है भाई, अरे इसमें क्या है, फाइनाइट वर्ब है, और फाइनाइट वर्ब है तो ये क्या बन गई, clause बन गई, clause बन गई तो ये clause होगी, और कौन सी clause हो गई, नाउन clause होगी। क्लियर है? यस, हमने बात की थी दूसरी clause जो है वो है एडजेक्टिव clause. एडजेक्टिव हमेशा नाउन को क्वालिफाई करेगा, नाउन की विशेषता बताएगा।
नाउन की जो विशेषता बताता है, जो उसको क्वालिफाई करता है, वह एडजेक्टिव कहलाता है। हमारे जो वीडियोज होंगे उसमें नाउन, नेक्स्ट जो वीडियो होगा उसमें नाउन में और एडजेक्टिव में डिफरेंस, नाउन का एडजेक्टिव बनाना, एडजेक्टिव का नाउन बनाना, ये हम सिखाएँगे आपको। वीडियो जो है हमारे, आप तो लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए जरूर से जरूर। हम बात करें किसकी, एडजेक्टिव की। एडजेक्टिव जो होता है वो किसी भी नाउन की विशेषता बताएगा, तो जो नाउन की विशेषता बताएगा, clause बनाएगा वह है एडजेक्टिव clause, और जो phrase बनेगी वह है एडजेक्टिव phrase. टेबल कौन सी, विद ए ब्रोकन लेग, जिसका लेग क्या है, टूटा हुआ है। <clears throat> कौन सी टेबल, विच का रिप्लाई मिलेगा आपको, किसका रिप्लाई मिलेगा, विच का रिप्लाई मिलेगा। द टेबल, विच टेबल, कौन सी table, with a broken leg. तो देखो इसके अंदर ये क्या बन गया भाई, <clears throat> ये क्या बन गई, phrase बन गई। कौन सी phrase, एडजेक्टिव phrase. और इसी को मैं लिखूं the table which has a broken leg, जिसके एक ब्रोकन लेग है। इसका मतलब टेबल कौन सी, विच हैज, जिसके एक ब्रोकन लेग है। इट मींस ये क्या है, ये क्या हो गया भाई, इसके अंदर फाइनाइट वर्ब हो गई, तो ये वाली clause हो गई, और ये वाली clause हो गई, तो कौन सी हो गई, एडजेक्टिव clause हो गई। क्लियर है, समझ आया? जो विशेषता बताएगी, जो उससे पहले जो नाउन आता है उसको क्वालिफाई करे, उसको हम बोलेंगे एडजेक्टिव clause करेंगे। ओके यस गाइस, अब हमारी बात आती है एडवर्ब की। एडवर्ब को आइडेंटिफाई कैसे करें? एडवर्ब को आइडेंटिफाई करने के लिए मैंने आपको काफी उसमें हमारा जो फर्स्ट वीडियो जो था उसमें बताया था, Parts of Speech का जो आइडेंटिफिकेशन था उसके अंदर बताया था। एडवर्ब जो होता है, एडवर्ब को एक तो अपन क्या करेंगे, व्हेन से क्वेश्चन, वेयर से क्वेश्चन, हाउ से क्वेश्चन जब करेंगे, जब उनका रिप्लाई जब आता है, इनसे जब अपन क्वेश्चन करेंगे, इनका रिप्लाई जब आता है तो वो निकल के हमारे सामने एडवर्ब आती है। clause बनेगी, फाइनाइट वर्ब होगी तो वह clause होगी, और उसके अंदर अगर फाइनाइट वर्ब नहीं होगी तो वह phrase बन जाएगी। देखिए मैंने भी बोला कि you may sit where, you may sit where, wherever you like, जहां कहीं भी तुम लाइक करो वहां तुम बैठ सकते हो। It means this is called adverb clause. Clear है? दूसरी चीज, we played in the garden, we played in the garden until the sunset. हम गार्डन में खेले जब तक कि सूर्य सेट नहीं हो गया। The sun sets, the sun set, जब तक कि सूर्य जो है अस्त नहीं हो गया है तब तक हम खेले। इट मीन्स ये बता रहा है कि व्हेन, व्हेन का रिप्लाई दे रहा है। उसके बाद में क्या कर रहा है कि जॉन वेंट होम, जॉन घर गया। व्हेन After he finished his lunch, lunch को फिनिश करने के बाद he went home. It means this is also adverb clause. उसके बाद में आता है meet him, meet him clause, okay, at the Breeze hotel, at the Breeze hotel, meet him where, meet him where, at the Breeze hotel. It means where का जवाब दे रहा है। जैसे एक sentence और लिखूं मैं, I know, I know the place, I know the place where you live, where you live. चलो बताइए कौन सी clause हुई? <clears throat> ये वाली clause होगी एडवर्ब, एडजेक्टिव clause होगी, ये वाली clause होगी एडजेक्टिव clause होगी। कैसे होगी? क्योंकि ये clause जो है वो क्या बन रही है भाई, ये वाली तो clause है, इसके अंदर क्या कर रहा है, I know the place, मैं उस स्थान को जानता हूं। इट मीन्स वो जो प्लेस है उसको आइडेंटिफाई किया जा रहा है, उसको आइडेंटिफाई किया जा रहा है कि I know the place, मैं उस स्थान को जानता हूं जहां तुम रह रहे हो। इसका मतलब वह प्लेस को क्या कर रहा है, आइडेंटिफाई कर रहा है। और इसी sentence में अगर प्लेस हटा दें, I know where you live, I know, तब कौन सी clause हुई ये? तब हो गई नाउन clause. कैसे हुई? बिकॉज व्हाट का रिप्लाई दे रहा है, I know what where you live. तो दोस्तों ये क्या हुई, नाउन clause हुई। इस तरह से हमने जनरल जो इंट्रोडक्शन है, फंडामेंटल ऑफ English है, नाउन उसमें phrase क्या है, clause क्या है, sentence क्या है, उनके बीच में हमारा जो डिफरेंस था ना वो देखा हमने, उसके बारे में हमें छोटी-छोटी चीज़ों को हमने पहचाना। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और आगे भी बहुत सारे अच्छे इंटरेस्टिंग वीडियो आपको मिलते रहेंगे। Thank for watching.